नमस्कार, मैं हूं वसीम अकरम, हाजिर हूं मैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ CIB India news पर।
आज़मगढ़ के नगर पंचायत अतरौलिया में लगा 400 केवीए का ट्रांसफार्मर जला, कई घर अंधेरे में डूबे, 24 घंटे में नया ट्रांसफार्मर बदलने की संभावना। आज़मगढ़ के नगर पंचायत अतरौलिया के थाना रोड स्थित 400 केवीए का ट्रांसफार्मर बीती रात को कुछ दिक्कत आ जाने की वजह से ट्रांसफार्मर से विद्युत सप्लाई बाधित कर दी गई, जिससे कई घर पूरी रात अंधेरे में डूब गए। सुबह होते ही विद्युत कर्मचारी जब ट्रांसफार्मर बनाने के लिए पहुंचे तो ट्रांसफार्मर खोलकर देखा तो वह जल चुका था, जिसकी सूचना पर अवर अभियंता अवधेश पाल ने ट्रांसफार्मर जलने की शिकायत आज़मगढ़ डिपो में कर दी है। विद्युत कर्मियों ने बताया कि ट्रांसफार्मर जल गया है, जिसकी शिकायत दर्ज करा दी गई है। 24 से 48 घंटे के अंदर विद्युत व्यवस्था बहाल कर दी जाएगी। उन्होंने बताया कि इस ट्रांसफार्मर की बिजली व्यवस्था बाधित रहेगी, बाकी नगर पंचायत समेत क्षेत्र के अन्य विद्युत व्यवस्था सुचारू रूप से चालू रहेगी।
Jai Yadav lineman town fitter.
ये Transformer कैसे कल से डिस्टर्ब है लाइट, इसके बारे में बताइए।
कल शाम को केबल बीच में जली है समूह माई रोड पे, उसी के कारण से ये जो है ये मतलब एसटी तार जो है अंदर का सप्लाई 11,000 का वो अंदर से कट गया। ऊपर से कटा होता तो हम लोग जोड़ के चला देते। इस ट्रांसफार्मर को हम लोग खोला हूँ, इसके बाद ऊपर से नहीं कटा है।
ये कब तक मतलब ट्रांसफार्मर आ जाएगा, इसके बारे में बता दीजिए।
ये देखिए कंप्लेन चल गया है वहाँ पर हमारे डिपार्टमेंट 19/12 पे कंप्लेन हुआ है और इसके बाद जो है फॉर्मेशन जो हमारे जेई को भी मिल गया है और ये ट्रांसफार्मर जो है 48 घंटे या 24 घंटे के अंदर में आके लगेगा।
आने की उम्मीद कब तक है?
ये कल तक का है।
CIB India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।